हेलो नमस्कार साथियों, आज की इस वीडियो में मैं आपको क्लास टेंथ के हिंदी के most important objective question answer बताने वाला हूं, जो आपके बोर्ड एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी वजह से आप इस वीडियो को ध्यान से अंत तक देखेंगे। और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे नए आए होंगे तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे और अपने दोस्तों को भी शेयर करेंगे। इसका प्रथम क्वेश्चन है कि भीमराव अंबेडकर के विख्यात भाषण एनिहिलेशंस ऑफ कास्ट का हिंदी रूपांतर किसने किया? तो देखिए, आपके आसानी के लिए हमने इसका आंसर इसके नीचे डाले हुए हैं ताकि कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आपको करवा पाएँ। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको B, Lalai Singh Yadav. Next question है, नलिन विलोचन शर्मा का जन्म कब हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए, यानी कि 18 फरवरी 1916 ईस्वी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सेन साहब को कितनी लड़कियां हैं? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको डी, यानी कि पांच लड़कियां हैं। सेन साहब को पांच लड़कियां हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अग्रजा शब्द में प्रत्यय है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको सी, यानी कि अजा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मदन किसका बेटा है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको डी, गिरधर लाल का। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि महारानी विक्टोरिया के द्वारा किसे नाइट की उपाधि प्रदान की गई थी? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको बी, यानी कि मैक्समूलर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हिंदी कविता में प्रपदवाद के प्रवर्तक कौन हैं? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको B, Nalin Vilochan Sharma. Next question है कि आत्मसात शब्द में प्रत्यय कौन है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको सी, यानी कि त। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो अलंत होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विचार और वितर्क किस लेखक की रचना है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको A, Hazari Prasad Dwivedi ji. Next question है कि नाखून बार बार काटते रहना और अलंकस्त रह करते रहना निरूपित करता है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको डी, सुंदरता और स्वास्थ्य पर ध्यान देने का। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि घृणा शब्द का विलोम है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको बी, यानी कि प्रेम। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हवा शब्द का लिंग निर्णय करे, हवा शब्द यानी क्या है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए, स्त्रीलिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कुल चार आदमी रेखांकित शब्द कौन पदबंध है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको बी, यानी कि सर्वनाम पदबंध। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उसने अपने मित्र का पुस्तकालय खरीदा क्या है? तो यह क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको बी, यानी कि सरल वाक्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नक्षत्र लोक किस लेखक की कृति है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको बी, यानी कि गुणाकर मूल्य का। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जिनकी उपमा दी जाए के लिए एक शब्द क्या होगा? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए, यानी कि उपमान। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मराठी भाषा की लिपि क्या है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको डी, यानी कि देवनागरी लिपि। नेक्स्ट क्वेश्चन है धारा नागरी नगरी के कौन परमार शासक विधानुरागा थे? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको बी यानी कि भोज। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि महाविद्यालय नामक कहानी संग्रह किनकी रचना है? इसका आंसर हो जाएगा आपको सी विनोद कुमार शुक्ल का। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बहादुर की माँ गुस्से से पागल क्यों हो रही थी? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए बहादुर ने भैंस को मारा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसने सोवियत संघ पर आक्रमण किया? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको बी यानी कि हिटलर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है यदि मनुष्य परिस्थितियों का नियामक नहीं है तो परिस्थितियां भी मनुष्य की क्या है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको नियामक नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गुदरी का लाल मुहावरे का अर्थ क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको बी यानी कि गरीब के घर में गुणमान का उत्पन्न होना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गणेश शब्द का पर्यायवाची है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए लंबोदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रतिदिन शब्द कौन समास है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको डी अवयवी भाव समास। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यशोधारा शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको यशः जोड़ धरा बराबर यशोधरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें शुद्ध वाक्य कौन है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको बी शब्द तो केवल संकेत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कवि घनानंद किस बादशाह के यहाँ मीर मुंशी का काम करते थे? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको बी मोहम्मद शाह रंगीले। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जन्म के छः घंटे बाद किनकी माता का देहांत हो गया था? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको सुमित्रा नंदन पंत। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फावड़े और हल राजदंड बनने को है, यह पंक्ति किस कविता की है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए जनतंत्र का जन्म। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक वृक्ष की हत्या कविता किसकी रचना है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको सी कुंवर नारायण। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वीरेन डंगवाल का पहला कविता संग्रह है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए दुष्चक्र में श्रेष्ठता। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्राकृतिक सौंदर्य की कविता के लिए विख्यात कवि हैं। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको B Sumitra Nandan Pant. Next question है किस कवि ने वर्णाश्रम व्यवस्था और कर्मकांड का विरोध करके निर्गुण ब्रह्म की भक्ति का प्रचार किया? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको डी गुरु नानक ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नगर संवेदना के कवि हैं। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको बी वीरेन डंगवाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दुर्दांत दुर्दांत मानवीय विभीषिका का चित्रण करने वाली कविता है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए यानी कि हिरोशिमा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गुरु नानक के पद हैं। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको बी प्रेम एवं भक्ति के मधुर गीत। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रसखान द्वारा कृष्ण लीला का गान किया गया। इसका आंसर हो जाएगा आपको डी सेवैये में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कवि प्रेमघन द्वारा अधिकांश काव्य रचना किस भाषा में की गई है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको बी ब्रज भाषा और अवधि। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्वर्ण किरण किस कवि की रचना है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको C Sumitra Nandan Pant. Next question है कि आत्मजयी नामक प्रबंधाकाव्य किस कवि द्वारा लिखा गया है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको C Kunwar Narayan. Next question है कि आधुनिक साहित्य में एक प्रमुख प्रतिभा थे। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको A doctor Sachidanand Hiranand Vatsyayan Agyeya. Next question है कि किसने जिंदगी में पहली बार अस्पताल का विरोध नहीं किया? जिंदगी में पहली बार अस्पताल का विरोध नहीं किया। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको डी माँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि माँ रात में कितने बजे हॉस्पिटल से लौटकर घर आई? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए पौने ग्यारह बजे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गांव में जुआरी किस्म का व्यक्ति कौन था? इसका आंसर हो जाएगा आपको रगम्पा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सात कौड़ी होता किस भाषा के प्रमुख कथाकार है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी यानी कि उड़िया भाषा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि देवी नदी बांध के नीचे किसका घर था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको सी लक्ष्मी का। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मंगू के अलावा माँ की कितनी संतानें थी? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको दो। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसने सीता को रसमलाई भेजी थी? इसका आंसर हो जाएगा आपको ए पुष्पा ने। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है कि सीता के बड़े लड़के का क्या नाम था? तो कितना सिंपल क्वेश्चन है, इसका आंसर हम बिल्कुल नहीं बताने वाले हैं, आप हमें कमेंट में बताएंगे। बाकी my dear students, हमने 50 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को अभी तक में सॉल्व किए हैं, 50 क्वेश्चन को और सॉल्व करना बाकी है। इनमें से आपका कितना सही हुआ है आप हमें कमेंट में बताएंगे। अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे और अपने दोस्तों को भी फास्ट में शेयर करेंगे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सुजाता की कितनी कृतियां प्रकाशित हो चुकी है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको बी यानी कि 25 से अधिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नगर कहानी के अनुवादक कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको बी यानी कि सुजाता। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अनुज का स्त्रीलिंग रूप क्या होगा? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको बी ए यानी कि अनुजा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें शुद्ध शब्द कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको बी यानी कि अधीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है दास शब्द का पर्यायवाची है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए चाकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अपेक्षा शब्द का विशेषण है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको डी अपेक्षित। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वागजाल शब्द का संधि विच्छेद है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए वाक जोड़ जाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है पूरब शब्द संज्ञा है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए व्यक्तिवाचक। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में सर्वनाम है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए यह। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गुणवाचक विशेषण है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए अच्छा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बुद्धा एंड हिज धम्मा के लेखक कौन है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको सी भीमराव अंबेडकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गिरधार लाल सैन साहब की फैक्ट्री में क्या था, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको सी किरानी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मनुष्य की पशुता को जितनी बार भी काट दो वह मरना नहीं जानती, यह पंक्ति किस शीर्षक पाठ की है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको विष के दांत। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चंद्रगुप्त यानी कि द्वितीय का व्यक्तिगत नाम क्या था? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको देव। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बहादुर पर चोरी का आरोप कौन लगाता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको डी यानी कि रिश्तेदार। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिरजू महाराज अपना सबसे बड़ा जज किसको मानते थे? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए यानी कि अम्बा को। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हिंदुस्तानी डांस म्यूजिक कहाँ है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको डी यानी कि दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राम नाम बिनु बिरथे जगि जन्मा शीर्षक कविता के, सॉरी यहाँ शीर्षक होगा, के अनुसार ईश्वर की शरण में जाने का अधिकार कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको डी यानी कि जिनका अंतःकरण निर्जल निर्मल हो, डी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है रसखान किस पर सैकड़ों इंद्रलोक को न्यौछावर करने की बात करते हैं? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा करील के कुंजों पर, ये इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नादिर शाह के सैनिकों ने किसे मार डाला? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको बी यानी कि घनानंद। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सुमित्र नंदन पंत रचित भारत माता शीर्षक कविता कहाँ से संकल है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा?